हेलो दोस्तों, मैं सुमन स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से। जैसा कि आप जानते हैं कि डेली आपकी पेट की डेली फिफ्टी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवाई जाती है जीएस की, ठीक है। जीएस की आपकी डेली क्लास ली जा रही है। जिन्होंने भी पिछली क्लास नहीं देखी है वो जाके प्लेलिस्ट में देख ले, ठीक है। तो वहाँ पे आपको लगभग 27 से ऊपर ही आपको क्लास मिलेंगी। करंट अफेयर भी हो रही हैं आपकी, अभी दो तीन दिन से बंद है करंट अफेयर, लेकिन अब मैं मंथली करंट अफेयर लेकर आऊँगी और फिर उसके बाद सिक्स मंथ की करंट अफेयर लेकर आऊँगी, ठीक है। तो उसकी एक मैराथन ले लूँगी, ठीक है। दूसरी बात, आपको अगर कोई चीज़ नहीं याद होती है, हार्ड लगता है आपको, तो आप उसे ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं। आप प्लेलिस्ट उसकी भी बनी हुई है तो आप जाके उसे जितने भी tricks हैं वो भी आप देख लीजिए। अगर आपको नहीं समझ में आता, नहीं पसंद वो ट्रिक, तो आप अपने तरीके से किसी भी तरीके से बस याद करना है, आप याद कर लीजिए, ठीक है। तो ये आप काम कर लीजिए। उसके बाद आप क्या करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये क्लास शेयर कीजिएगा ताकि सबको बेनिफिट हो, और लास्ट तक क्लास देखिएगा, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपका, भारत में पहली बार राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस कब मनाया गया? तो ये मनाया गया था आपका पहली बार कहाँ पर, कब मनाया गया था? ये मनाया गया था आपका भारत में 5 अक्टूबर 2022 को। तो ये आपका कैसे, ये करंट अफेयर नहीं, करंट अफेयर नहीं बल्कि इसे आप क्या कह सकते हैं, ये आपका क्या हो सकता है, तो ये आपका जनरल अवेयरनेस में आ सकता है, ठीक है, क्योंकि आता है दिवस, डॉल्फिन दिवस आपका आता है तो 5 अक्टूबर 2022 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? तो ये हुआ था आपका वर्ष 1948। अच्छा, मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 1 मई को। 1 मई को आपका क्या मनाया जाता है? मजदूर दिवस मनाया जाता है। बात समझ में आ गई। अगला क्वेश्चन है आपका, कबूतर, उल्लू और कौवा और जो मोर है, ये किस पक्षी को शांति का प्रतीक माना जाता है इनमें से? तो इनमें से जो मोर है इसे क्या माना जाता है? शांति का प्रतीक माना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच में कौन सी पर्वत श्रेणी स्थित है? तो ये स्थित है आपका कौन सा पर्वत श्रेणी? सतपुड़ा पर्वत श्रेणी। कौन सा? सतपुड़ा, ठीक है। इधर से एक नर्मदा आपकी नदी जाती है और इधर से आपकी ताप्ती, बीच में जो पहाड़ी है, जो श्रेणी है, वो क्या है? सतपुड़ा की है, सतपुड़ा। अच्छा, सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी क्या है?
धूपगढ़, ठीक है, क्या है? धूपगढ़। धूपगढ़ सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, दक्षिण अमेरिका के चौड़े वृक्ष रहित घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है पंपास। अच्छा, प्रेयरी की तो फिर किसका है? प्रेय प्रेयरी, ठीक है, प्रेयरी घास आपका, अगर ये दक्षिण अमेरिका का पंपास है तो प्रेरी आपका उत्तरी अमेरिका का है, ठीक है, उत्तरी अमेरिका का, इस बात को याद रखिएगा, ठीक। चलिए अगला है आपका, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह है आपका दलहन अनुसंधान कानपुर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में अंग्रेजी शिक्षा को किसने शुरू किया था? तो ये लॉर्ड मैकाले ने शुरू किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत छोड़ो आंदोलन के समय कांग्रेस रेडियो का संचालन किसने किया था? ये किया था उषा मेहता ने। उषा मेहता ने भारत छोड़ो आंदोलन के टाइम रेडियो का क्या किया था? संचालन किया था। तो वहाँ पे उन्होंने, अच्छा ये भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? तो ये उन्नीस सौ उन्नीस सौ बयालीस में शुरू हुआ, ठीक है। किस मिशन के बाद? क्रिप्स मिशन के, क्रिप्स मिशन के बाद, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, दुलहस्ती पावर स्टेशन किस नदी पर स्थित है? तो ये स्थित है आपका चेनाब में। चेनाब नदी पर दुलहस्ती पावर स्टेशन स्थित है। अगला है आपका, जल के आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? यानी जिसमें सबसे ज़्यादा जल पाया जाता है, अमेजन नदी। लेकिन अगर पूछे विश्व की सबसे लंबी नदी तो वो हो जाएगी आपकी नील नदी। लेकिन जल के आधार पर पूछे, जल क्षमता के आधार पर, तो अमेजन नदी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, किस देश को दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का प्रवेश द्वार कहा जाता है? तो ये कहा जाता है वेनेजुएला को, ठीक है। अच्छा, वेनेजुएला का घास का नाम क्या है? लानोस घास। लानोस घास आपका कहाँ पाया जाता है? वेनेजुएला में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उत्तर प्रदेश का फिरोजाबाद जिला किस प्रकार के उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो ये सीसा उद्योग के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कंप्यूटर को बनाने वाले फिजिकल कंपोनेंट्स को क्या कहते हैं? तो वो उसे कहते हैं हार्डवेयर। अगला है आपका, बच्चों में सूखा रोग तथा वयस्कों में ऑस्टियोपोरोसिस क्या ऑस्टियोपोरोसिस रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? ये विटामिन सी की कमी के कारण होता है। अच्छा, विटामिन सी कौन कौन सी फलों में पाई जाती है? तो विटामिन सी आपका खट्टे फलों में पाई जाती है। अब खट्टे फलों में कौन कौन से, चाहे कोई भी खट्टा फूल हो, चाहे नींबू हो, चाहे ऑरेंज हो, या फिर आपका आंवला हो, इन सभी में क्या होता है, विटामिन सी पाई जाती है। अच्छा, किसमें विटामिन सी नहीं पाई जाती है? तो दूध में विटामिन सी नहीं पाई जाती है, उसमें विटामिन सी को छोड़ के सारे विटामिन मिल जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक विद्युत सर्किट में किसी फ्यूज तार का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है आपका, ये आपका किया जाता है सर्किट्स में प्रवाहित होने वाली अधिक विद्युत धारा रोकने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डम्फा वन्यजीव अभ्यारण्य किस भारतीय राज्य में है? तो ये है आपका मिजोरम में। ठीक है, अच्छा मिजोरम में कौन सा पहाड़ी है, कौन सा शिखर है? मिजो हिल। क्या कहते हैं उसे? मिजो हिल कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में कुल कितने स्थायी सदस्य हैं? तो ये हैं आपके पांच स्थायी सदस्य हैं। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस कब मनाया जाता है? चौबीस अप्रैल या अक्टूबर, बताइएगा। चौबीस मैंने बता दिया, अब किस मंथ में होता है ये आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में। ये आपका क्या हो जाएगा, होमवर्क हो जाएगा। ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में इसे बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बायल्स जो बावनवा संविधान संशोधन अधिनियम था उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में कौन सी अनुसूची को भारतीय संविधान में जोड़ा गया बावनवा संविधान संशोधन के तहत? तो बावनवा संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा उन्नीस सौ पचासी में भारत में कौन सी अनुसूची संविधान में जोड़ी गई? तो ये जोड़ा गया दसवीं अनुसूची को। दसवीं अनुसूची में क्या है बताइएगा? दल बदल, दल बदल किसमें है? दसवीं अनुसूची में। ठीक है, अगला है आपका, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए निर्वाचित, पुनः निर्वाचित की योग्यता निर्धारित करता है? तो ये करता है आपका सत्तावन पुनः निर्वाचित के लिए। बावन में भारत का एक राष्ट्रपति होगा, उसके बारे में बताया गया है। ठीक है, भारत का एक राष्ट्रपति है। अच्छा, राष्ट्रपति का शपथ किस उसमें है? तो राष्ट्रपति का शपथ साठ में है। इकसठ में क्या है? इकसठ में क्या है? महाभियोग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वर्ष उन्नीस सौ छह ईस्वी में किसने कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की? तो ये किया था दादा भाई नौरोजी ने। ठीक है, दादा भाई नौरोजी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहीं पर आपका सबसे पहले स्वराज शब्द जो है, स्वराज शब्द का वो किया गया था, क्या किया गया था?
स्वराज की मांग की गई थी। नेक्स्ट है आपका मोहम्मद गौरी किस वंश का था? तो मोहम्मद गौरी संसबनी वंश का था। नेक्स्ट है आपका भारत का पहला मुस्लिम शासक कौन सा जिसने हिंदुओं से जजिया कर न लेने का आदेश दिया था? ये था आपका जिसने हिंदुओं से जजिया कर लेने न लेने का आदेश दिया था, अलाउद्दीन हसन बहमन शाह। ठीक है, अगला है आपका महाराणा महाराजा रणजीत सिंह ने विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा किस शासक से प्राप्त किया था? तो ये शाह शुजा से प्राप्त किया था। कौन? रणजीत सिंह, महाराजा रणजीत सिंह। ठीक है, अगला है आपका किसने संस्कृत पंडितों की सहायता से भगवत गीता और योग वशिष्ठ का अनुवाद फारसी में किया था? तो दारा शिकोह ने किया था। ठीक है, अगला है आपका बिहार के पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किसका बना है? तो ये बना है आपका लकड़ी का बना है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका भारत में प्रथम, भारत में सबसे पहले पत्र मुद्रा चलन कब प्रारंभ हुआ था? ये हुआ था आपका 1806 में। नेक्स्ट है स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या था? तो ये था आपका नरेंद्र दत्त। अगला है साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? सोडियम क्लोराइड यानी N A N A C L, sodium chloride N A C L साधारण नमक का क्या है? रासायनिक सूत्र है। नेक्स्ट है आपका लावड़ी और तमाशा किस भारतीय राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? तो ये है आपका महाराष्ट्र का, लावड़ी और तमाशा महाराष्ट्र का है। नेक्स्ट है आपका इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली भारत की पहली महिला कौन बनी है? आरती साहा। तो ये आपका जनरल अवेयरनेस में आएगा। ठीक है, तो कौन बनी है पहली? आरती शाह, जो इंग्लिश चैनल को तैरी हैं। नेक्स्ट है आपका एशिया की ज्योति यानी लाइट ऑफ एशिया के रूप में किसे जाना जाता है? तो light of Asia Mahatma Buddha. आपको याद होगा आपके नाइन्थ या टेंथ में लाइट ऑफ एशिया की एक जो है चैप्टर थी इंग्लिश में। ठीक है, तो इन्हीं महात्मा बुद्ध की ही तो उसमें स्टोरी है लाइट ऑफ एशिया में। महात्मा बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है, एशिया की ज्योति। अगला है आपका टोक्यो ओलंपिक 2020 में स्वर्ण पदक जीतने वाले एकमात्र भारतीय खिलाड़ी नीरज चोपड़ा बने। अब ये सवाल क्यों लिया? इसलिए क्योंकि इन्होंने जैवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता था, भारत के एकमात्र खिलाड़ी ये बने थे। इस बार इन्होंने क्या किया है, विश्व एथलीट में, विश्व एथलेटिक में इन्होंने क्या किया है, स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, स्वर्ण पदक जीता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सोवियत संघ का विघटन किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था आपका उन्नीस सौ इक्यानवे में। अच्छा, उन्नीस सौ इक्यानवे या देखते ही मेरे माइंड में एक बात आई, याद आई क्या, कि उन्नीस सौ इक्यानवे में ही किसकी सरकार में नरसिंह सिंह, जो नरसिंह थे वो क्या थे उस टाइम, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री थे। ठीक है, क्या थे आपके, प्रधानमंत्री थे। तो वो प्रधानमंत्री थे और आपका पेन कहाँ गया, प्रधानमंत्री थे। ठीक है, और आपके वित्त मंत्री कौन थे? तो वो थे आपके डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो मनमोहन सिंह क्या थे उस समय, वित्तीय मंत्री थे। तो उन्होंने क्या किया था, तो उस टाइम आपका क्या हुआ था, उन्नीस सौ इक्यानवे में आपका क्या आया था, उन्नीस सौ इक्यानवे में एलपीजी को अपनाया गया था, एलपीजी। अब एलपीजी क्या है, ये है आपका उदासीन यानी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, उदासीन, निजीकरण और ये आपका वैश्वीकरण। इनके आधार पर क्या किया गया था, आर्थिक प्लान किया गया था। यहीं से अपने भारत की आर्थिक सुधार हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका a century is not enough पुस्तक लिखने वाले प्रसिद्ध भारतीय क्रिकेटर कौन हैं? तो ये सौरभ गांगुली हैं। क्या है उनकी पुस्तक का नाम? A century is not enough. तो ये किसकी है? सौरभ गांगुली की। अगला है राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित किया गया? ग्रामीण, ये ग्राम के लिए था, दो वर्ष 2005 में। ठीक है, नेक्स्ट है आपका 1 जनवरी 2015 को भारत में योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन किया गया। इस योजना आयोग का गठन कब किया गया था? तो ये किया गया था 1 जनवरी 1950 को।
ए सॉरी, ये किसके स्थान पर बोला है ना, एक जनवरी 1915 को इसकी जो है नीति आयोग का गठन हुआ था। लेकिन योजना आयोग का पूछा है तो योजना आयोग का गठन आपका कब हुआ था? 1950 में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, प्रथम विश्व युद्ध में अपने प्राणों का बलिदान देने वाले भारत के सैनिकों की याद में अखिल भारतीय युद्ध स्मारक को वर्तमान समय में किस नाम से जाना जाता है? तो इंडिया गेट के नाम से जाना जाता है। अगला है आपका, संयुक्त राज्य अमेरिका ने लोकतांत्रिक संविधान को किस वर्ष अपनाया? तो ये अपनाया सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में, सत्रह सौ सत्तासी। नेक्स्ट है आपका, ग्यारह सौ बानवे में तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान किसके हाथों पराजित हुए थे? तो ये मोहम्मद गौरी के। और कैसे हुए? जो इनके ससुर थे जयचंद, इन्होंने क्या किया था? धोखा दिया था, लेकिन इनको भी चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गौरी ने मार दिया था जयचंद को। कि जब भाई ये अपने दामाद को धोखा देंगे तो इनको भी तो धोखा मिलेगा। नेक्स्ट है आपका, अच्छा तराइन का पहला युद्ध कब हुआ था? तो ये हुआ था आपका ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का पहला युद्ध हुआ था, लेकिन इसमें पृथ्वीराज चौहान जीते थे और ये मोहम्मद गौरी हार गया था, जिसकी वजह से अगर जयचंद ने मोहम्मद गौरी की साथ नहीं दी होती तो ये फिर से हारता। ठीक है, चलिए, भारत के स्वतंत्र होने के बाद पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की जो भारतीय हॉकी टीम पर आधारित हिंदी फिल्म कौन सी है? तो गोल्ड है। नेक्स्ट है आपका, महानदी और गोदावरी के डेल्टा पर क्या है? डेल्टा पर कौन सी मिट्टी समुद्र मात्रा में, समृद्ध मात्रा में है? तो ये जलोढ़ मिट्टी सबसे ज़्यादा है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो ये किया था पंडित मदन मोहन मालवीय ने। अगला है आपका, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था में सर्वोच्च स्थान पर क्यों आ, पर क्या होता है? तो जिला परिषद होता है। त्रिस्तरीय किसने दिया था? तो ये बलवंत राय, बलवंत राय मेहता ने दिया था। ठीक है, बलवंत राय मेहता ने सबसे पहले इसे कहाँ अपनाया गया था पंचायत राज को? तो ये नागौर, नागौर कहाँ है? राजस्थान, नागौर में, राजस्थान के नागौर में। ठीक है, कब? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ उनसठ में। ठीक है, नाइनटीन फिफ्टी नाइन में। नेक्स्ट है आपका, पृथ्वी के नज़दीक वायुमंडल की सबसे निचली परत को क्या कहते हैं? तो क्षोभ मंडल कहते हैं। ठीक है, क्षोभ मंडल कहते हैं जहाँ पे मौसमी घटनाएं आपकी होती हैं। अगला है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश से इसका तात्पर्य क्या है? ये इसका मतलब है राज्य स्तर पर भारत का कोई भी धर्म नहीं है। अगला है आपका, युद्ध में साहस और पराक्रम के प्रदर्शन के लिए दिया जाने वाला जो आपका भारत सर्वोच्च सैनिक अलंकरण है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं परमवीर चक्र। नेक्स्ट है आपका, किसने किसके शासनकाल के दौरान मराठा सत्ता सर्वोच्च शिखर और सत्ता पर थी? तो ये थी बालाजी राव के समय। बाला जो बालाजी बाजीराव के समय क्या था? मराठा की सत्ता सर्वोच्च थी उस टाइम पे। नेक्स्ट है आपका, केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप की राजधानी करावती है। ठीक है, लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? करावती, करावती। लास्ट है आपका, भारतीय वायुसेना में कम, कमीशंड अधिकारी सबसे छोटा पद होता है और ये है पायलट ऑफिसर की। तो ये थे आपके 50 क्वेश्चन आपके आज के। I hope आज की जो क्लास है आपको अच्छी लगी होगी। यहाँ पे आपको जीएस प्लस आपका क्या था, जीएस प्लस जीके अवेयरनेस, तो इन दोनों पे ध्यान रखते हुए आपकी ये प्रैक्टिस लाई जाती है। ठीक है, तो कैसे लगी आपको क्लास कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।